आज की वीडियो में मैं आप से शेयर करने वाले हूँ थिस सॉफ्ट कट क्रीज आईशाडव लुक और ये वीडियो बहुत ही डिफरेंट होने वाला है विकास स्टेप बस्टेप हर एक स्टेप को मैं डीटेल्स में आपके साथ शेयर की हूँ वीडियो थोड़ा सा लंबा है बट आप अगर बिगनर भी हो तो यू कान क्रिएट दिस लुक अगर आपको देखना है हाँ तो क्रिएट दिस लुक और प्लीज किप ऑन वाचिए सबसे पहले यहाँ पर आईशाडव बेस के लिए मैं कंसीलर यूस की हूँ यहाँ पर मैं बिलानी का कंसीलर यूस की हूँ इंदी शेड वन फॉर्टी और इसको मैं आई लीट पर अप्लाई करूँगे और उसके बाद एक प्रश के साथ अच्छे से ब्लेंड करूँगे नेक्स मैं सेट करूंगी आईशाडव बेस को विट सम लूस पाउडर यहाँ पर मैं मेबलीन फिट मी का लूस पाउडर यूस की हूँ आईशाडव बेस को सेट करने के बाद हम लोग अप्लाई करेंगा आईशाडव जिसके लिए मैं एक आई मैजिक बोल के ब्रैंड का एक पैलेट यूसकी हूँ यह वाला पैलेट मुझे काफी अच्छा लगता है काफी कलरफूल कलर से इसमें तो सबसे पहले एक काईड ओफ को रिली ओरेंज काईड ओफ शेट को लेके मैं अपलाईगी हूँ क्रीस पे विथे फ्लफी ब्लेंडिंग ब्रश यहाँ पर थोड़ समय ब्लेंड करूंगी अच्छे से थोड़ा टाइम दोंगे स्टेप में ताकि अच्छा सा ट्रांजिशन क्रियेट हो और एजेस बहुत जादा हार्श ना दिखे सॉफ्ट सा ब्लेंड इड लूप मिलें इसके बाद मैं परपल शाड़ो को एक स्मॉलर ब्लेंडिंग ब्रश में लेके आउटर वीव पे सबसे पहले प्लेस करना स्टार्ट करूंगी और दीर दीरो इसको क्रीस पे भी लेके जाऊंगी जस्ट प्रीवियस शेड से थोड़ सा नीचे तो यह वी काइंड आफ क्री यहाँ पर आटे टाइम मैं कलर बहुत कम लेके ब्लेंड करते हुए मैं आगे बढ़ूंगी क्रीस पे और धीरे-धीरे मैं कलर को प्लेस करूंगी जितना इंटेंसिफाई मुझे लग रहा है की चाहिए मुझे इसके बाद हम लोग कट क्रीस ड्रॉ करेंगे जिसके लिए मैं सेम कंसीलर को लेके मैं कट क्रीस ड्रॉ करीं और ब्रश के लिए मैंने प्रो आट का कंसीलर ब्रश यूस किया है यह बहुत ही अच्छा एक यूसफुल ब्रश है फोर कट क्रीस ड्रॉइंग तो अब देख सक को कट क्रीज ड्रॉ करने नहीं आता है तो आप मेरा कट क्रीज ड्रॉ करने का बहुत सिंपल हैक मैं आपके साथ शेयर की हूँ एक सेपरेट वीडियो में वह आप देख सकतों से बहुत अच्छा आपको हेल्प मिल जाएगा हाव टु क्रीएट कट क्रीज सो यहाँ पे मैं काफी टाइम ली हूँ कट क्रीज ड्रॉ करने के लिए इसके बाद वाइट शेड़ो को लेके मैं सेट करूंगी फ्रॉंट सेक्षन टू सेंटर लीड तक सो यह मैट शेड़ो है और एक एकदम फ्लाइट स्मॉलर ब्रश के साथ मैं कलर को प्लेस कर रही हूँ यहाँ पे इसके बाद मैं और कोई कलर नहीं प्लेस करूंगी तो यहाँ पे मैं सेट कर ली हूँ पूरे कंसीलर को फ्रॉंट सेक्षन के इसके बाद मैं अगेन परपल शेड़ो को अपलाई कर रही हूँ आपडर वी पे थोरसा स्मूद आउट करने के लिए कंसीलर का कोई भी एज ना दिखे उस बैजे से भी सो यहाँ पे एकदम कम क्वांटिटी में कलर को लेके मैं आउटर वी से काइंड ओफ सेंटर लीट तक आऊंगी और जब ब्रश में बहुत कम कलर रहे तब आप धीरे धीरे इसको काइंड ओफ ग्रेडियेशन क्रियेट कीजिए इसके बाद पीची बोलके जो शेड है काइ नहीं जाओंगी वहाँ पे हम लोग वाइट शेडव को ही रखेंगे मैं एक फ्लॉफी शेडिंग ब्रश के साथ कलर को प्लेस कर यूँ और जब ब्रश में कम शेडव रहे तब फ्रॉंट सेक्शन के तरफ आप ग्रेडियेशन क्रियेट कर सकते हो इसके बाद एगेन मैं इसके बाद थोड़ सा डेप्थ प्रोवाइट करने के लिए आउटर वी पे मैं ब्लैक शेडव अप्लाई गरूँ तो यहाँ पे मैं एक्दम स्मॉलर प्रेंसिल ब्रश के साथ ब्लैक शेडव अप्लाई गरूँ तो यह स्टेप ऑफ्शनल है अगर आपको करता है कि आपको नहीं करना है दन स्किप दिस स्टेप अधरवाइस ब्लैक शेडव अप्लाई करने से बहुत एलिवेट कर देता है आई लूप को यह कांडव स्मोकी नेस लाता है आउटर वी पैन आलसो बहुत ब्यूटिफुली यह कांडव डेफ्थ प्रोवाइट करता यूगां से सो यह स्टेप के पाथ आप यूज डिफरेंस देख पाऊ गया आई मेकप में यहापे मैं ब्लैक शाडव को बनाम पर ब्लैक शाडव के उपर से पलेस की हूँ इससे बहुत जादा प्रोमिनेतली ब्लैक शाडव नहीं दिखेगा बट जो स्मोकी नेस तो आई रिधा करें बहुत जादेखने कई दुका जाएं अपाइंडा काने के जाएंडिके बहुत जाएंडे n आ लाएंड़ पर इसे लोग को बहुत लाएंड पर गीप्टेट लेग अहँ डी जा एप्ल रखना जाते हैं जो इनर कॉर्णर तक लाइनर लेके गए हो इसको एकस्टेल करना है तो आई लुक को मैं सटल लखने के लिए ब्राउन का जल अपलाई करूँ यहाँ पे लोग लेश लाइन पे सो यह बहुत जादा बोल्ड नहीं करेगा आई लुक को अइसके बाद पीची बोल के जो शेड है उसको फिर से मैं लैश लाइन के लिए कर रहूं एक दम लैश लाइन के लिए के लिए लाइन के लिए लाइन तक लाइन को फिनेश करेंगे इसके बाद मस्कारा के साथ लैशेस को कोट कर लूँगी काफी बार यहाँ पर मैं बेनेफिट का रोलर लैशेस अपलाईगी हूँ यह अच्छा एक लैशेस मस्कारा है बट यह थोड़ा सा ड्राई हो चुका है मेरा वाला तो आप तो परचेस अन्यू वान जो यह अपर और लोर लैशेस को काफी बार कोट कर ली हूँ विदाट मस्कारा हाइलेटर के साथ मैं इनर कॉर्नर और ब्राव बॉन को हाइलाइट कर लूँगी इसके बाद मैं पॉइंटेड इनर कॉर्नर क्रिएट की हूँ और अवसो फॉल्स ऐलाशेस का साथ ऐलूक को कम्प्लीट की हूँ यह इस दा फाइनल फिनिश्ट लूक लेट मी नो आपको यह ऐलूक ओवरॉल कैसा लगा और वीडियो आपको पसंद आया है की नहीं आपको यह वीडियो बहुत हलफुल हुआ होगा और वीडियो पसंद आया होते लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा और मैं आपसे फिर से मिलूंगी न्यू वीडियो के साथ तिल देन टेक क्यार और बाबाई